तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिजेंटा कंपनी के isabion के बारे में। और आगे दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि इसमें क्या कंटेंट पाया जाता है और आप कौन कौन से स्टेज पर इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप कौन कौन सी फसल में इसका उपयोग कर सकते हैं और साथ ही दोस्तों इसकी डोज और प्राइस क्या रहता है। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों isabion Syngenta कंपनी का आता है और दोस्तों इसमें amino acid plus long peptide का मिश्रण होता है। और दोस्तों बात करते हैं कि isabion क्या है। तो दोस्तों isabion जैविक बायोस्टिमुलेंट है जो कि जड़, पत्ते, फूल और फलों का विकास करता है। और दोस्तों बात करते हैं इसमें पाए जाने वाले कंटेंट की। तो दोस्तों इसमें अमीनो एसिड बासठ पॉइंट पाँच परसेंट और पेप्टाइड सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट मिलता है। अमीनो एसिड नए सेल को बनाने का काम करता है और साथ ही यह प्रोटीन का निर्माण भी करता है। और दोस्तों पेप्टाइड्स यह फसल में सेल के डिवीज़न को बढ़ाता है, मतलब कि नई कोशिकाओं का निर्माण करता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि isabion को उपयोग करने पर यह फसलों में क्या काम करता है। तो दोस्तों isabion एक अमीनो एसिड और पोषक तत्वों पर आधारित एक बायोस्टिमुलेंट है जो कि फसल में विकास, ताकत, उपज और गुणवत्ता को बढ़ाता है। isabion पौधे की वृद्धि करता है और फ्लावरिंग को बढ़ाता है। और isabion दोस्तों फोटोसिंथेसिस की क्रिया को तेज करता है और इसके उपयोग से यह फसलों में एंजाइम्स को बढ़ाता है जो कि फसलों की रक्षा करता है और पोषक तत्वों का संचार करता है। और यह दोस्तों फसलों में फूलों को बढ़ाता है, फलों को बढ़ाता है और साथ ही यह फल फूल को झड़ने से भी रोकता है। और इसके इस्तेमाल से पौधे का विकास होता है और साथ में यह फलों के रंग, चमक और साइज़ में भी सुधार करता है। और दोस्तों यह पौधे को स्वस्थ रखता है और सर्दी और गर्मी दोनों में यह हमारी फसलों पर काम करता है। और दोस्तों isabion फसलों में रोगों से लड़ने की क्षमता को भी बढ़ाता है। और दोस्तों isabion को उपयोग करने से हमारी फसल हरी भरी रहती है क्योंकि यह क्लोरोफिल की मात्रा को भी बढ़ाता है। और दोस्तों isabion पौधे को स्ट्रेस से भी दूर करता है और फल को जल्दी सेट करता है। और और साथ ही दोस्तों isabion में चिलेटिंग इफेक्ट होने की वजह से यह पौधे द्वारा जल्दी ग्रहण कर लिया जाता है और सूक्ष्म पोषक तत्वों को जल्दी पूरे पौधे में पहुंचाने का काम करता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि हमें isabion को कब उपयोग करना चाहिए। तो दोस्तों आप isabion को पौधे की ग्रोथ स्टेज में उपयोग कर सकते हैं और साथ ही आप इसे नर्सरी में भी उपयोग कर सकते हैं और आप इसे प्लांटेशन के समय भी उपयोग कर सकते हो। मतलब जब आपने नर्सरी से पौधे निकालकर खेत में लगा दिए हैं उसके बाद भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों फूल निकलते समय भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं जिससे कि आपको पहले की अपेक्षा ज़्यादा फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। और साथ ही आप इसे फ्रूट सेटिंग और फल तैयार होने की अवस्था में भी उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप isabion को उपयोग करके अपनी फसल में उपज को बढ़ा सकते हैं जिससे कि आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी होगा।
अब दोस्तों बात करते हैं कि आप कौन कौन सी फसल में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आप गेहूं, टमाटर, मिर्च, बैंगन, गोभी, खीरा, कपास आदि फसलों पर इसका उपयोग कर सकते हैं। मतलब आप सभी प्रकार की फल एवं सब्जी वर्ग की फसलों पर इसका उपयोग कर सकते हो। और साथ ही दोस्तों आप फूल वाली फसलों पर भी इसका उपयोग कर सकते हैं और बागवानी में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों आप इसे किसी भी फंगिसाइड या अन्य pgr के साथ मिलाकर उपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज़ की, तो दोस्तों इसका डोज़ दो एम एल पर लीटर पानी में डाल के आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों इसके प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों इसका हंड्रेड एम एल का पैकिंग लगभग एक सौ तीस रुपये के आसपास मिलता है और और फाइव हंड्रेड एम एल का इसका पैकिंग छः सौ बीस रुपये के आसपास मिलता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।